Hello guys, welcome back to channel PCMB digital Gurukul. तो बेटा ये तेरह तारीख की इंग्लिश की वर्कशीट अभी हम कर रहे हैं मॉडल्स। तो यहाँ पर हमें बेसिकली इस वर्कशीट को सॉल्व करने के लिए यही देखना है कि एबिलिटी या रिक्वेस्ट करने के लिए हम कैन या कुड का इस्तेमाल करेंगे, परमिशन के लिए कैन, कुड या मे का इस्तेमाल करेंगे, एडवाइस के लिए शुड या ऑट टू का इस्तेमाल करेंगे, ऑब्लिगेशन के लिए मस्ट या हैव टू, और पॉसिबिलिटी के लिए माइट, मे, कुड। तो देखो, one dash not visit crowded places to avoid the spread of infection, one should not. तो ये एक एडवाइस है, तो आपने यहाँ पर शब्द का इस्तेमाल किया शुड, टिक कर देते हैं। बल्कि you dash wear mask before you go out for shopping, ये एक तरीके से आपको मस्ट ही है कि आपको करना ही चाहिए, वरना इन्फेक्शन क्या होगा, फैल जाएगा। तो ये कोई एबिलिटी या रिक्वेस्ट नहीं है। आई फिनिश माई प्रोजेक्ट, तो ये आपको करना ही है, ऑब्लिगेशन है, तो I have to. My mother could, जब वो यंग थी तो अच्छा स्विम कर लेती थी। You should not speak loudly, ये एक एडवाइस है। Dash you ask him, could you ask him to help you. I haven't not decided, ये पॉसिबिलिटी है, तो I might take science in class ninth. अब आपको कहा गया कि आप प्रिंसिपल हैं और सपोजिंगली आपको गाइडलाइन सेट करनी है स्टूडेंट और स्टाफ के लिए, तो write down in the space given below. तो गाइडलाइन क्या हो सकती है? गाइडलाइन हो सकती है कि everyone must follow social distancing, कि सब लोगों को सोशल डिस्टेंस क्या करना है, फॉलो करना है। Students should not eat together, तो ये आपने एक उनके लिए एडवाइस जारी कर दी। Staff may take a leave if not well, तो ये आपने एक पॉसिबिलिटी जारी कर दी वहाँ पे कि अगर आप ठीक नहीं हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं। No one should spit outside, तो ऐसे आप कोई भी गाइडलाइन जारी कर सकते हैं। Thank you so much for watching the video friends, please subscribe to our channel, keep supporting us.